Welcome student आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग में जावा स्क्रिप्टिंग में चौथा यूनिट देखने वाले हैं कुकीज़ एंड ब्राउजिंग डेटा तो जैसा कि आप इस यूनिट में देख सकते हो कि दो पार्ट में ये यूनिट डिवाइड है। फर्स्ट पोर्शन में जहाँ पर हम लोग देखेंगे ऑल अबाउट द कुकीज़ वहीं सेकंड पार्ट में हम लोग देखेंगे browsing how to use browser and its data जहाँ पर हम लोग विंडो ऑब्जेक्ट को देखेंगे। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। आज का हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहले मैं हम लोग जानेंगे अबाउट कुकीज़ और फिर हम लोग देखेंगे how to create read और change the content of cookies. तो विद्यार्थी मित्रों, थोड़ा कुकीज़ पे जाने से पहले कुकी ये कंसेप्ट क्या है और किस तरह से काम करता है हम लोग ये लोग ये जानेंगे और फिर बाद में कुकीज़ की डेफिनेशन पर जाएँगे। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, यहाँ पर दिया हुआ है web browser and servers uses H T T P protocol. जब भी हम लोग इंटरनेट पे किसी सर्वर से कम्युनिकेट करते हैं तो कम्युनिकेशन के लिए by default H T T P protocol का ही इस्तेमाल होता है। और ये जो एच टी टी पी प्रोटोकॉल है T C P I P suite का, वो H T T P protocol stateless protocol है। अब यहाँ पर हम लोग समझेंगे स्टेटलेस प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है। यहाँ पहले लाइन पर हमने बताया कि कम्युनिकेशन के लिए इंटरनेट पे जब भी हम लोग सर्वर से किसी पेज का डिमांड करते हैं तो वो पेज के लिए जो भी कम्युनिकेशन होता है वो वाया एचटीटीपी प्रोटोकॉल होता है। एचटीटीपी प्रोटोकॉल ये टीसीपी आईपी सूट का एक प्रोटोकॉल है और ये एचटीटीपी प्रोटोकॉल स्टेटलेस है। ठीक, तो आगे हम लोग देखेंगे स्टेटलेस प्रोटोकॉल का मीनिंग क्या होता है। तो स्टेटलेस प्रोटोकॉल में जो भी इंफॉर्मेशन है regarding the session communication between server client, हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं सर्वर क्लाइंट से ज़्यादा अच्छा वर्ड होगा रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स मॉडल। जब भी हम लोग रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स मॉडल पे काम करते हैं तो वहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन होती है सेशन की, कम्युनिकेशन की, कि क्या कम्युनिकेट हुआ, डाटा क्या डिलीवर किया गया, पेज का सेटअप क्या किया गया था, तो ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो सर्वर साइड पे हम लोगों को एक्सपेक्ट होता है कि ये सर्वर के पास में स्टोर्ड है, जबकि वो इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन सर्वर यानी यूज़र के बारे में किसी भी तरह की या उसके सेशन के बारे में किसी भी तरह की जानकारी जो हमको फील होता है कि ये सर्वर पे स्टोर है, एक्चुअली सर्वर पर स्टोर नहीं होती। तो जो भी इंफॉर्मेशन होती है यूज़र की या उसके सेशन की, तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन क्लाइंट साइड पे ही स्टोर होती है और इसी राइटिंग बैक मैकेनिज्म को हम लोग कुकीज़ बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगले स्लाइड में एक इंफॉर्मेशन आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताई गई है अबाउट कुकीज़, कि कुकीज़ की क्या होता है और किस तरह से ये वर्क करता है। जैसा यहाँ पर हमने देखा एक एग्जाम्पल में, ऑनलाइन एग्जाम में, आप लोगों में से बहुत से लोगों ने ईवीएस की ऑनलाइन एग्ज़ाम दी है, इस साल आप लोग एडवांस जावा की दोगे, और कई बार आप लोगों ने कोविड के दौरान भी ऑनलाइन एग्ज़ाम दी है। तो एग्ज़ाम देते वक्त आपके सामने एक से ज़्यादा पेजेस आते हैं, ठीक है, और ये सारे सिर्फ एक ही स्टूडेंट के लिए नहीं, पाँच या दस या पंद्रह, ये क्वेश्चन के साइज़ पे, ड्यूरेशन पे डिपेंड करता है कि कितने पेजेस होंगे, तो हर स्टूडेंट के लिए उतने पेजेस आते हैं। तो ये पेज किस स्टूडेंट से रिलेटेड है, वहाँ पे उसने क्या इन्फॉर्मेशन दी है, तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है क्वेश्चन बैंक स्टूडेंट से के लिए कौन से क्वेश्चन रेस करती है, उसका आंसर स्टूडेंट क्या स्टोर करता है, तो इस तरह की जो भी जानकारी है स्टूडेंट के बारे में, उसने कब लॉगिन किया था, ये सारी की सारी सेशन की इंफॉर्मेशन कहाँ होती है, आपकी साइट पे, क्लाइंट पे होती है, ठीक है। तो यहाँ पे यही क्वेश्चन था कि how to maintain the session of इस इंफॉर्मेशन, ठीक है। सेशन मैनेजमेंट, की मैनेजमेंट दो पार्ट होते हैं। एडवांस जावा में सर्वलेट हैंडलिंग के वक्त इस चीज़ को हम लोग और एक बार देखेंगे। तो सेशन इंफॉर्मेशन में क्या होता है, यूज़र के बारे में जानकारी होती है और मल्टीपल यूज़र और उनके मल्टीपल पेजेस के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो कैसे हैंडल किया जाए, तो इसका सोल्यूशन, इसका आंसर कहाँ पे, कुकीज़ में। तो अगले स्लाइड में यहाँ पे जैसे बताया गया है what is cookies. पहले दोनों स्लाइड में हमने देखा कि कुकीज़ कहाँ पे काम करता है, सर रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स मॉडल में, सर्वर क्लाइंट आर्किटेक्चर का रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स जो मॉडल होता है वहाँ पे जो काम है वो कुकीज़ का है। क्यों है? क्योंकि H T T P stateless protocol है। फिर हमने एक एग्जाम्पल भी देखा ऑनलाइन का, या कोई भी कमर्शियल वेबसाइट अगर आपने लिया तो उसका यह इसी तरह से वहाँ पे stateless H T T P stateless protocol की वजह से कुकीज़ की आपको ज़रूरत पड़ती है ताकि मल्टीपल यूज़र्स की इंफॉर्मेशन आप लोग स्टोर रख सको। और ये फिर अब हम लोग देख रहे हैं कि कुकीज़ होता क्या है एक्चुअल में। तो actually cookies is a small piece of information, एक टेक्स्ट इंफॉर्मेशन, स्ट्रिंग इंफॉर्मेशन होती है जो क्लाइंट साइड पे at the time of browsing, जब भी आप लोग इंटरनेट से कनेक्ट होते हो, सर्वर से कनेक्ट होते हो, तो जो क्लाइंट साइड पे पीस ऑफ इंफॉर्मेशन सर्वर के तरफ से स्टोर की जाती है उसको हम लोग बोलते हैं कुकीज़। तो हमको लिखना है what is cookies के टाइम में, cookies is a piece of information store at client side at the time of browsing, ठीक। तो आगे के लाइन में लिखा है cookies contain the information as string and separated by semicolon. आगे के एग्जांपल में हम लोग देखेंगे ये क्या फॉर्मेट है और किस तरह से स्टोर होता है, ठीक है। तो यहाँ इस स्लाइड में ध्यान रखना है डेफिनेशन। प्रीवियस स्लाइड्स में हमने देखा कंसेप्ट के बारे में, H T T P protocol use होता है, वो स्टेटलेस प्रोटोकॉल है, और इस वजह से हमको स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन स्टोर रखने के लिए या मल्टीपल यूज़र की इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए एक मैकेनिज्म चाहिए था। सर्वर पे रखेंगे तो आपका मेमोरी वेस्टेज होगा, हज़ारों लोग सर्वर को विजिट करते हैं और हर किसी की अगर पेज वाइज इंफॉर्मेशन स्टोर करेंगे तो मेमोरी रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी, सर्वर का जो रिस्पॉन्स टाइम है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो सोल्यूशन यहाँ पे बनाया था cookies writing back mechanism. Writing back कहाँ पे, क्लाइंट साइड पे। तो उसी को यहाँ इस अगले स्लाइड में हम लोग देखते हैं what is cookies, piece of information stored at client side. कौन लिखता है, सर्वर।
सर्वर जो भी इंफॉर्मेशन आप लोग डिमांड करते हो प्लस कुकीज़ आपके साइड में रिटर्न भेजता है। और कुकीज़ में होता क्या है एक्चुअल में, तो स्ट्रिंग इंफॉर्मेशन जो एक दूसरे से अलग की जाती है सेमी कोलन के रूप में। फिर एक्चुअल में जो कुकीज़ का पार्ट है ये इस इमेज में दिखाया गया किस तरह से सबसे पहली बार में फर्स्ट टाइम में आप रिक्वेस्ट करते हो, फिर सर्वर आपको रिस्पॉन्स जो भी आपने डिमांड किया था, फॉर एग्जांपल आपने लॉगिन पेज डिमांड किया, ब्राउज़र पे गए किसी साइट पे और एग्जाम के पहले आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हो तो रजिस्ट्रेशन के लिए लॉगिन पेज आएगा, तो ये रिक्वेस्ट गई लॉगिन पेज की और सर्वर ने आपके तरफ फिर रिस्पॉन्स जो पहली बार रिक्वेस्ट गई लॉगिन पेज की, तो login page plus piece of information cookies information की नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए आपको सेशन आईडी क्या चाहिए ये आपके बाद में ब्राउज़र आपको प्रोवाइड करता है। अगली फिर से रिक्वेस्ट आपने इंफॉर्मेशन यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया प्लस जो भी सेशन या की है वो अटैच होकर आपका फिर से सर्वर को जाता है। तो इस तरह से request response model cookies mechanism में वर्क करता है। यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि वाई कुकीज़ की रिक्वायरमेंट क्या है। जैसा कि पहले ही आपको बताया, cookies are required to maintain the state of user, state of user and remember information. कई बार आप लोगों ने देखा है कि कुछ सर्वर्स या वेबसाइट आपको कस्टमाइज पेज की पेज को अपने हिसाब से कस्टमाइज करने की भी फैसिलिटी देते हैं। तो ये सब काम हम लोग कर सकते हैं। अब इतने सारे सर्व यूज़र्स का सर्वर को याद रखना कि किसने किस तरह की पेज सेटिंग किया है, कलर चेंज किया है, बैकग्राउंड कलर क्या रखा है, तो ये याद रखना मेमोरी की रिक्वायरमेंट है। सर्वर के लिए ज़्यादा मेमोरी की डिमांड होगी तो इसको रिड्यूस करने के लिए कुकीज़ का इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो अगले इसमें हम लोग देखेंगे पार्ट्स। दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आप लोग कि कुकीज़ जो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन है या टेक्स्ट इंफॉर्मेशन है उसके पांच इसेंशियल पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला होता है name and value, expiry date, आपकी कुकीज़ भी वैलिड या इनवैलिड होती है एज पर डेट, उसकी भी एक्सपायरी डेट होती है। पाथ, कहाँ पर कुकीज़ आपका लिखना है, डोमेन एंड सिक्योरिटी। ठीक है, तो ये इसी चीज़ को दिखाया है। तो कुकीज़ ये एक्चुअली एक प्रॉपर्टी है JavaScript में, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट नाम का जो ऑब्जेक्ट है उस डॉक्यूमेंट की एक प्रॉपर्टी है कुकीज़। और इस कुकीज़ को जब भी सेट करना हो तो इन पांच एलिमेंट का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कुकीज़ का नाम, हर बार हम अपने हिसाब से कोई भी एक नाम रख सकते हैं, पीस ऑफ इंफॉर्मेशन जहाँ पे हमारी स्टोर्ड होगी। ये वैल्यू जो है वो सर्वर के द्वारा इनिशियलाइज होगी। एक्सपायरी डेट, वो कुकीज़ कब तक वैलिड होनी चाहिए ये भी हम लोग लिखते हैं। पाथ, आपकी जो कुकीज़ है वो कहाँ स्टोर होना चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट ये रूट, रूट फोल्डर में स्टोर होती है, तो उसके लिए हम लोग स्लैश फॉरवर्ड स्लैश का इस्तेमाल करते हैं। डोमेन, यानी डोमेन जो भी आपका पाथ है, for example W W dot poly Badnera dot A C dot in, तो ये। और सिक्योर्ड, इनक्रिप्टेड फॉर्म में अगर हमें चाहिए कुकीज़ तो हम लोग यहाँ पे सिक्योर्ड लिखेंगे। अगर हमको नहीं चाहिए तो यहाँ पे आपको सिक्योर्ड लिखने की ज़रूरत नहीं। तो ये बुलियन फ्लैग है, अगर आप लिखते हो सिक्योर्ड तो ये इनक्रिप्टेड फॉर्म में होगी, अदरवाइज नहीं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू भी ज़रूरी है, definition of cookies and five parts of cookies. बड़ा आसान सा कंटेंट है ये। कुकीज़ क्या होता है? Piece of information store at client side at the time of browsing. जब भी इंटरनेट पे आप लोग सफरिंग करते हो तो उस वक्त जो भी आपका डाटा सर्वर साइड से राइट बैक आता है, रिक्वेस्ट आता है, उसके साथ में पीस ऑफ इंफॉर्मेशन भी आती है जो आपके बताए हुए स्टोर्ड होता है पाथ में। तो कुकीज़ को अगर वर्क में लाना है और फिर बाद में five essential parts, name and value, expiry, path, domain and security. आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको ये पांच पार्ट और डेफिनेशन यहाँ पे याद कर लेना है। साथ में अगर ये वर्किंग मॉडल भी ध्यान में रहा तो कभी एक्सप्लेनेशन के काम में आएगा। तो ये दो चीज़ों पे गौर करने के बाद में हमको देखना है कि एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल में दिखाई दे रहा है कि cookies is a property of cookie is a property of document object, और इसको सेट करने के लिए हम लोग नेम, एक्सपायरी, पाथ, डोमेन और सिक्योरिटी ऐसे पांच एलिमेंट का इस्तेमाल करते हैं। नेम के साथ में हमेशा होती है actual value, cookies value. Expiry में हम लोग बताते हैं कब का कब तक आपकी ये कुकीज़ इंफॉर्मेशन वैलिड है। पाथ हमको इंडिकेट करता है कि जो इंफॉर्मेशन है वो कहाँ स्टोर करना है। डोमेन आपको बताता है कि कहाँ से आपका वो इंफॉर्मेशन आया है। सिक्योरिटी आपको बताते हो उसको इनक्रिप्ट करना है या नहीं रखना है। ठीक है, जैसा यहाँ एग्जाम्पल है। अब ये पांचों फील्ड का इस्तेमाल होना ही चाहिए ऐसा ज़रूरी नहीं। मिनिमम जो है, इसेंशियल जो पार्ट है वो कुकीज़ का नेम और वैल्यू है, उतना आपके कुकीज़ में होना ही चाहिए। बाकी की ये चारों चीज़ें expiry, path, domain and security ये ऑप्शनल है। तो जैसा यहाँ पे एग्जांपल देख पा रहे हैं, हमने लिखा है डॉक्यूमेंट डॉट कुकी। तो इन्फॉर्मेशन क्या स्टोर किया हमने, कंप्यूटर। तो ये कंप्यूटर जो है वो माई ब्रांच नाम से कुकीज़ हमने एक बनाई माई ब्रांच और उसमें इंफॉर्मेशन स्टोर की है कंप्यूटर। तो आइए अगले स्लाइड पे देखते हैं कि लाइव प्रोग्राम में किस तरह से कुकीज़ को क्रिएट किया जाता है या रीड किया जाता है। तो एक सिंपल एच प्रोग्राम है जिसमें हमने बॉडी टैग के अंदर दो बटन का इस्तेमाल किया है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, एक शो कुकीज़ और दूसरा रीड कुकी करके है। तो रीड कुकी के अंदर हमने एक कुकी को क्रिएट किया है। कुकीज़ का यहाँ फिर से नाम रखा है यूज़र ब्रांच, ब्रांच का नाम रखा हमने कंप्यूटर। अब ये जो स्टोर्ड इन्फॉर्मेशन है इसी को हमको डिस्प्ले करना है। तो डिस्प्ले करते वक्त क्या करना है, एक तो अलर्ट या जो जो भी आपका डॉक्यूमेंट डॉट राइट या कंसोल जो भी एक फंक्शन आपको मिले उसका इस्तेमाल करके उसको डिस्प्ले करना है। डिस्प्ले करने के लिए लिखा हमने डॉक्यूमेंट डॉट कुकी।
ठीक है, तो जो इन्फॉर्मेशन अभी अभी हमने यूज़र ब्रांच नाम से, कंप्यूटर नाम से स्टोर किया है, उसी को यहाँ पर हम लोग डिस्प्ले कर रहे हैं। डॉक्यूमेंट डॉट राइट, तो जो भी कंटेंट हमने स्टोर किया है यहाँ पे डिस्प्ले पे आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कुकी क्रिएट किया है रीड कुकी इस फंक्शन के अंडर में, और शो कुकी के अंडर में उसी को हमने डिस्प्ले किया। तो डिस्प्ले करने के पहले हमने चेक किया कि कहीं उसकी लेंथ एम्प्टी तो नहीं, कुकीज़ ब्लैंक तो नहीं है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे if block लिया, document dot cookie dot length, cookies property पे भी हमने अप्लाई किया लेंथ। अगर उसकी length not equals to zero है तो निश्चित वहाँ पे कोई वैल्यू है और आपको डिस्प्ले करना है। लेकिन अगर वहाँ कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो कुकीज़ की लेंथ क्या होगी, ज़ीरो। तो उस केस में आपको मैसेज देना है कुकीज़ नॉट अवेलेबल. तो इस तरह से एक प्रोग्राम्स का स्ट्रक्चर है। To create and read cookies के लिए हम लोग लिखेंगे, to create and read cookies we use document dot cookie, where document is a object of JavaScript and cookies is a property as shown below in following program. और ये प्रोग्राम नीचे लिख के रखना है। तो यहाँ पे जैसा आप देख पा रहे हो कि बॉडी इस टैग के अंदर मैंने क्या किया है, दो बटन का इस्तेमाल किया। बटन को हमने नाम भी देखे रखा है। ठीक है, ये प्रोग्राम आप रन करके देखो। फिर हमने फंक्शन कॉल किया ऑन क्लिक इवेंट के थ्रू। इवेंट मैकेनिज्म हम लोगों ने देखा है तीसरे यूनिट में किस तरह से इवेंट को हैंडल करना है। तो रीड कुकी पहले कॉल होगा, पहले कुकी को हमने क्रिएट किया और फिर बाद में उसको डिस्प्ले किया शो कुकी के थ्रू। अगले स्लाइड में हम लोग देखेंगे कि अगर कोई इन्फॉर्मेशन आपने रखी है कुकी में तो उसको चेंज कैसे करेंगे। बहुत आसान सा तरीका है, सेम वही प्रोग्राम है। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि यूज़र ब्रांच की जगह सिर्फ क्या किया, ओवरराइट। पहले कंप्यूटर था तो कंप्यूटर की जगह हमने क्या कर दिया, IT. तो ये क्या होगा, आपका कुकीज़ का जो इन्फॉर्मेशन पहले कंप्यूटर हुआ करता था अब ओवरराइट होगा बाय IT. तो इस तरह से हमने क्या किया, कुकीज़ की इन्फॉर्मेशन चेंज। और रिमूव अगर करना है तो सिंपली आप उसको क्या कर दो, एम्प्टी। जैसा कि रिमूव कुकीज़ इस फंक्शन में आप लोग देख पा रहे हो, डॉक्यूमेंट डॉट कुकी, माउस का जो कर्सर है वो आप उस पर ध्यान दो। यहाँ पर हम लोग दिखा रहे हैं कि किस तरह से कुकी को रिमूव करेंगे। तो सिंपल है, डॉक्यूमेंट डॉट कुकी और जो कुकी नेम था उसको हमने क्या कर दिया यहाँ पे, एम्प्टी या ब्लैंक। तो जो कुकीज़ थी वो अपने आप डिलीट हो जाएगी। थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है आपको ये प्रोग्राम को लिखने का। फिर से यहाँ पे बॉडी टैग है, बॉडी टैग के अंदर एच टी एम एल पेज में हम लोगों ने दो बटन लिया, remove cookie and change cookie. तो जिस पे भी हम लोग क्लिक करेंगे वो इवेंट यहाँ पे ऑकर होगा। चेंज कुकीज़ में हम लोग क्या कर रहे हैं, जो ऑलरेडी यूज़र ब्रांच कंप्यूटर थी उसको ओवरराइट कर रहे हैं IT से, और अगर हम लोग रिमूव कुकी पे क्लिक करेंगे तो हम लोग क्या कर रहे हैं, उस कुकी को नल कर रहे हैं। तो सिंपली कोई वैल्यू देना नहीं है, वैल्यू अगर आपने रिमूव कर दिया, नेम रखा है और वैल्यू दिया नहीं, तो आपकी कुकीज़ क्या होगी, डिलीट। यहाँ पर दोस्तों आपको बताऊँ कि एक्चुअली रिमूव नहीं होती है कुकीज़।
हम लोग जब इस तरह से कॉल करते हैं, सिर्फ क्या होती है वो आपके लिए इनविजिबल हो जाती है। हम लोग सारी कुकीज़ जो भी प्रीवियस हिस्ट्री में हमने स्टोर करके रखा है उसको बाद में डिस्प्ले भी कर सकते हैं। किसी वक्त देखेंगे वो भी एग्जाम्पल के थ्रू। तो इस स्लाइड में, इस वीडियो में जो ज़रूरी पार्ट था वो था cookie, piece of information client side पे लिखा जाता है at the time of browsing. दूसरा ज़रूरी पार्ट था उसके फाइव पार्ट्स, तो वो थे name and value, expiry, path, domain and security. हर पांचों पार्ट का मैंने बताया आपको किस तरह से इस्तेमाल है। नेम और वैल्यू एक्चुअल में होना चाहिए, नेसेसरी या मैंडेटरी पार्ट है। बाकी चारों ऑप्शनल है, पाथ, डोमेन नेम, सिक्योरिटी, तो ये सारी चीज़ें ऑप्शनल है, आप उसको रिमूव भी कर सकते हो। फिर बाद में हमको program, exam point of view ज़रूरी है, थोड़ा सा प्रोग्राम प्रैक्टिस करना है, कैसे कुकीज़ क्रिएट की जा सकती है, चेंज की जा सकती है, या फिर कोई कुकीज़ को हम लोग किस तरह से रिमूव करेंगे। तो ये स्क्रीन पर आपके प्रोग्राम है। हम लोगों ने बटन का इस्तेमाल किया और बटन के इस्तेमाल से हम लोगों ने कुकीज़ क्रिएट और डिस्प्ले किए या चेंज किए। अगले वीडियो में देखेंगे, स्लाइड में हम लोग देखेंगे दोस्तों आज का जो समरी थी, definition, how to create and remove. तो क्रिएट करना हो या राइट, ओवर राइट करना हो या डिलीट करना हो, हम लोग इस्तेमाल करेंगे इंस्ट्रक्शन डॉक्यूमेंट डॉट कुकी का, ठीक है। तो कुछ और भी प्रॉपर्टीज़ हैं डॉक्यूमेंट की अगले वीडियोस में जहाँ पे भी आएगी। हम लोगों ने अब तक देखा था डॉक्यूमेंट के साथ में राइट का ही इस्तेमाल किया था, अब डॉक्यूमेंट के साथ में कुकीज़ प्रॉपर्टी का इस्तेमाल हो रहा है। तो आखिरी में देखेंगे हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूरी है या एग्जाम में पूछे हैं गया है। What is cookies, list all the fields of cookies, यहाँ डेफिनेशन लिखना है और फील्ड्स लिखना है, विथ एग्जाम्पल लिखना तो बहुत ही अच्छा। बाद में how to read cookie value, document dot cookies, इस सिंटैक्स का इस्तेमाल करके हम लोग रीड कर सकते हैं। रीड करते वक्त क्या करना है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट में या अलर्ट नाम के फंक्शन के अंदर डॉक्यूमेंट डॉट लेंथ लिखना है। ये जो प्रोग्राम आपको मैंने यहाँ पर बताया, ये प्रोग्राम वहाँ पर लिखना ज़रूरी है चार मार्क के लिए, ठीक है। तो उसके बाद में यहाँ पर ध्यान देना है आपको, चौथा जो क्वेश्चन है वहाँ पर आपने क्या इस्तेमाल करना है, चॉइस यानी लिस्ट का ज़रूरत है। यहाँ पर सिलेक्ट नाम का टैग इस्तेमाल करेंगे, मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पे बताना है ताकि कलर वैल्यू आप लोग डिसाइड करो और उस हिसाब से चेंज कर सको। तो यहाँ पे ध्यान देना है कि सिलेक्ट नाम का टैग इस्तेमाल करना है, मल्टीपल ऑप्शन, बटन का इस्तेमाल नहीं करना है। बाकी प्रोग्राम उसी तरह से होगा, चेंजेस जो भी है दिखाने के लिए। तो ये रहा आपका चौथा unit, cookie and browsing data part one. Part one में हमने कुकीज़ को देखा और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज़रूरी और बहुत आसान सा है, चार मार्क इजीली आप लोग यहाँ पे कवर कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।